जिला पंचायत अध्यक्ष की अध्यक्षता में लक्ष्मी बाई सभागार में जिला एकी करन समिती की बैठक संपर्ण हुई डॉक्टर घंशाम अनुरागी की अध्यक्षता में विकास भवन की रानी लक्ष्मी बाई सभागार में जिला एकी करन समिती की बैठक संपर्ण हुई वोक्ष्मी विकास अधिकारी द्वारा बैठक में अवगत कराया गया कि 31 अक्टूबर 2022 को लौपुरूश सरदार वल्लब भाई पतील की जैन्ती राश्ट्रे अखंडिता दिवस के रूप में मनाई जाएगी पूर्व की भाती इस वर्ष भी और बहतर धंग से मनाई जाएगी जनपत के सभी क्षेत्रों में राश्ट्रे पर्व के रूप में बहुत ही भव्वे रूप से मनाया जाएगा ये पर्व अध्यक्ष अधिशासी अधिकारी नगरपाली का उरई को निर्देशित किया गया कि सभी प्रतिमाओं पर एक दिन पूर भी साफ सफाई और प्रकाश की विवस्था सुनिश्चित करे उन्होंने बताया कि लौपुरुष सर्दार वल्लभाई पतेल की जैनती पर प्रदर्शनी रैली फल वितरन विचार गोश्थी सांस्कृतिक कारिकरम का आयोजन किया जाएगा उन्होंने अवगत कराया कि दिनांक 19 नवंबर से 25 नवंबर 2022 तक कौमी एकता सप्ता मनाया जाएगा जिसके अंतरगत राश्ट्रिय खंडता दिवस, अल्प संख्यक कल्यान दिवस, भाशाई सदभावना दिवस, कमजोर वर्ग दिवस, सांस्कृतिक एकता दिवस, महिला दिवस, परियावरन दिवस का आयोजन संपर्ण होगा 26 नवेंबर 2022 को उत्कृष्ट कारे करने वालों को संबानित किया जाएगा